हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। Welcome to our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe and share the videos.
News track में फिर से एक बार आप तमाम लोगों का स्वागत है और खैर मकदम है। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग बखैरियत और आफियत से होंगे। बारिश बेइंतहा हो रही है और बाहर निकलने का कोई मौका ही नहीं मिल रहा। जब भी मैं बाहर जाने के लिए कोशिश करता हूँ उस वक्त बारिश शुरू हो जाती है, चाहे वो मस्जिद के लिए नमाज के लिए जाना हो या कहीं बाज़ार में जाने हो। चलते हैं हेडलाइंस की तरफ। आज की सबसे बड़ी हेडलाइन है, कर्नाटका के सीएम YEDDURAPPA ने अभी अभी थोड़ी देर पहले अपना रिजिग्नेशन कर्नाटका के गवर्नर को दे दिया है और कर्नाटका के गवर्नर ने इनका रिजिग्नेशन, इनका इस्तीफा मंजूर भी कर लिया है। कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर YEDDURAPPA के बदलने की बातें बहुत दिन से गर्दिश कर रही थी, आज वो बातें इख्तिताम को पहुंच गई है। इसकी तफसीली रिपोर्ट हम आपको बताएंगे। पूरे हिंदुस्तान में बारिश ने ऐसा कोहराम मचा रखा है कि लोगों की ज़िंदगी हैरान और परेशान हो गई है। बेलगाम से लेकर महाराष्ट्र तक, महाराष्ट्र से लेकर कोकण के एरिया में, कोकण में सांगली, सातारा और ख़ासकर चिपलून में इसका असर बेइंतहा ज़ोर से हुआ है। PEGASUS एक स्पाईवेयर है जो लोगों की ज़ाती ज़िंदगी में दखल अंदाजी कर रहा है। KAPIL SHARMA SHOW जो बहुत ही मशहूर है, बहुत जल्द आपके टीवी स्क्रीन पर आएगा। मौसी जी फिर से स्क्रीन पर आ रहे हैं, यानी Dharmendra फिर से करण जौहर की फिल्म में काम करने जा रहे हैं। इंडिया ने अपने पहले टी ट्वेंटी में श्रीलंका को 38 रन से हराया और इंडिया और इंग्लैंड के दरमियान टूर 5 अगस्त से होने जा रहा है।
आप देख रहे हैं।
प्यार अंधा होता है, ये तो आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं। यूपी का एक 20 साल नौजवान ने अपने महबूबा को मुतासिर करने के लिए, ये नौजवान सिर्फ एक वाटर सप्लायर है जो पानी लोगों के घर घर जाके सप्लाई करता है, लेकिन अपनी महबूबा को मुतासिर करने के लिए यूपी की पुलिस की वर्दी का इस्तेमाल किया और जल्द ही दिल्ली में इसे धर दबोचा। जब उसे तफ्तीश की गई तो उन्होंने कहा कि मैं अपने महबूबा को मुतासिर करना चाहता था, इसलिए मैंने इस पुलिस की वर्दी का इस्तेमाल किया। डाउरी यानी जहेज़, हर एक चाहता है कि वो अपने लड़के के लिए ज़्यादा से ज़्यादा डाउरी ले आए और हमेशा वो बड़ी पार्टियों के इंतज़ार में रहते हैं कि ऐसे कोई बड़ी पार्टी मिल जाए जहाँ पे अपने वो लड़के का रिश्ता करे ताकि लड़की के साथ दौलत भी साथ आए। केरला की हुकूमत ने एक नया सा कानून नाफिज किया है जहाँ पे सरकारी मुलाजिमों को शादी के फ़ौरन बाद यह हलफनामा देना होगा कि वो लड़की वालों की तरफ से कोई भी शादी में जहेज़ नहीं लिया गया। इस बात का हलफनामा लड़के के माँ बाप भी देंगे और लड़की के माँ बाप भी देंगे और ख़ुद दुल्हन भी देंगी। ये हल्फनामा शादी के चंद दिन बाद ही लिया जाएगा। मुफ्त की दौलत खाने का लोगों को बहुत सा शौक़ हो गया है।
लेकिन ये बुरी बात है, अपनी शादी जितनी सादगी से होगी शादी उतनी देर तक चलेगी। ओलंपिक्स अपने बड़े ज़ोर और शान से चल रहा है और इसमें भारत के बहुत से ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने सिल्वर मेडल भी जीता है और गोल्ड मेडल जीतने के करीब करीब है। भारत की एक वेट लिफ्टर जिन्होंने इस ओलंपिक में अपना पहला सिल्वर मेडल जीता है और उनका नाम है मीराबाई चानू। मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक्स में अपना पहला सिल्वर मेडल जीता और जीतने की खुशी में उन्होंने ये क-, ये बयान दिया कि मैं सबसे पहले पिज़्ज़ा खाना पसंद करूंगी। डोमिनोज पिज़्ज़ा ने उनकी ख्वाहिश को सुनते ही इस बात का ऐलान कर दिया कि हम ज़िंदगी भर मीराबाई को पिज़्ज़ा फराहम करते रहेंगे। फिल्म स्टार सलमान खान भी मीराबाई चानू को भी मुबारकबाद दी और कहा कि असली दबंग तो मीराबाई हैं।
आप देख रहे हैं।
शिफा को है जहाँ शफा भी है वहाँ। शिफा को एक अनमोल आयुर्वेदिक दवा। शिफा को इस्तेमाल सर्दी, सरदर्द, जुकाम, बदन दर्द, गले की खराश, दांत दर्द और पेचिश में बहुत ही मुफीद और शफा बख्श है।
आप देख रहे हैं।
हेडलाइंस और छोटी-छोटी खबरों के बाद अब आते हैं असल स्टोरी पर। आज की बहुत बड़ी स्टोरी है, कर्नाटका के chief minister BS YEDDURAPPA ने अपना रिजिग्नेशन आज दोपहर कर्नाटका के गवर्नर के सुपुर्द किया, जिसे मंजूर किया गया। पिछली बुलेटिन में भी हमने इस बात का जिक्र किया था कि कर्नाटका में सियासी हंगामा बड़े ज़ोर शोर से हो रहा है और ये बात आज सच हो गई। BS YEDDURAPPA का कहना है कि मुझे पहले ही मालूम था कि मैं अपनी कुर्सी से जाने वाला हूं, लेकिन वक्त उसका मुकर्रर नहीं था। आज 25 जुलाई को उन्होंने हाई कमांड से इस बात का इंतज़ार कर रहे थे कि उन्हें कौन से हिदायतें दी जाएं, जिसके बाद वो अपना रिजिग्नेशन गवर्नर के सुपुर्द किया। कर्नाटक के नए सीएम का चर्चा तो बहुत दिनों से चल रहा है, जिसमें बहुत से नामों का जिक्र हमने भी किया था, लेकिन इसमें सबसे पहले नाम है प्रहलाद जोशी, जो प्राइम मिनिस्टर के बहुत ही करीब माने जाते हैं। इसके अलावा धारवाड़ के अरविंद बल्लाद भी मौजूद है और deputy chief minister Laxman Savadi भी इस दौड़ में मौजूद हैं। लेकिन इसमें कहीं नाम नज़र नहीं आ रहा, उनका नाम है उमेश कट्टी साहब का, जिसका पिछली बार हमने जिक्र किया था। ऐसे 8 नामों का जिक्र किया जा रहा है जो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। BS YEDDURAPPA का कहना है कि जिस दिन से मैंने कर्नाटका के सीएम की चेयर संभाली है, तब से मुझे कई ऐसे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता था, जिसकी वजह से मैं बेअंतिया परेशान भी था, लेकिन मैं बहुत मुतमईन हूँ क्योंकि मैं शिमोगा के लिए बहुत कुछ किया। 2 साल के अरसे में मैं शिमोगा का काफ़ी डेवलपमेंट कर चुका हूँ। शिकारीपुरा, जहाँ से मैंने सियासत में दाखिला लिया था, मैं इन तमाम लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मेरे काम से बेइंतहा मुतमईन है और मैं इन तमाम लोगों का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे सियासत में लाया। लेकिन आरएसएस का एक अलग सा फंडा ये है कि कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर अब होंगे तो लिंगायत होंगे, क्योंकि हमें वोट बैंक को ख्याल में रखना है। अभी वक्त बताएगा कि कर्नाटका के नए चीफ मिनिस्टर कौन होंगे।
आप देख रहे हैं।
आप देख रहे हैं।
बेइंतहा बारिश, मूसलाधार बारिश और न रुकने वाली बारिश, जिसकी वजह से कई लोगों की ज़िंदगी हैरान और परेशान हो गई है। बारिश अपना कहर दिखाते हुए बेलगाम के निजी सतह पे वाक़ उन तमाम जगहों पे अपना असर दिखाया जहाँ पे लोग बेइंतहा और परेशान हो गए। लोगों के घरों में पानी घुस गया, लोगों के किचन में पानी घुस गया, बेलगाम की सड़कें पानी से लबालब भर गए। वैसे भी बेलगाम के सड़कों में पानी बहुत अच्छा समा जाता है क्योंकि बेलगाम के सड़कों में ज़्यादा से ज़्यादा गड्ढे मौजूद हैं। ट्रेन की पटरी हो या एयरपोर्ट का रनवे हो, बारिश ने अपना असर छोड़ ही दिया है। सबसे ज़्यादा असरअंदाज होने वालों में महाराष्ट्र का वो चिपलून इलाका है, जहाँ पे लोग बेइंतहा परेशान हैं और घर से बेघर हो गए हैं। तकरीबन 6000 से ज़्यादा पैसेंजर अपने ट्रेन में फंस गए थे। एक लाख तैंतीस हज़ार से ज़्यादा लोगों को महफूज जगहों पर मुंतकिल किया गया, लेकिन अभी भी बारिश का ज़ोर शुरू है और वहाँ के लोग बेइंतहा परेशान हैं। हमारे पास ऐसे कई वीडियोज़ आ रहे हैं, ऐसे कई फ़ोटोज़ आ रहे हैं और मदद की गुहार लगाई जा रही है कि चिपलून जो बेइंतहा बारिश की वजह से मुतासिर हुआ, इसके लिए कुछ ना कुछ आप ज़रूर करें। मैं इस चैनल के ज़रिए आप तमाम लोगों से इल्तिजा और गुजारिश करता हूँ कि सैलाब से जो लोग मुतासिर हुए हैं, चाहे वो रकम छोटी क्यों ना हो, आप पाँच सौ रुपये से एक हज़ार रुपये भी दे सकते हैं और कोई इससे ज़्यादा भी रकम देना चाहता है तो हम उसका खैर मकदम करते हैं। रहमान फाउंडेशन बेलगाम जो हमेशा इस काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, उन्होंने चिपलून में भी बहुत से लोगों की मदद की और ऐसे कई इलाकों में भी उन्होंने मदद करने की कोशिश करी है जहां पे दूसरे लोगों का जाना नामुमकिन है। हम रहमान फाउंडेशन को सल्यूट और सलाम करते हैं कि साल भर वो हमेशा किसी न किसी तरह की लोगों की मदद करते रहते हैं, चाहे वो ब्लड बैंक हो, चाहे राशन किट हो या कोविड से मुतासिर होने वाले लोगों के लिए माली इमदाद हो या पेंशन हो। रहमान फाउंडेशन हमेशा से लोगों की मदद में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। व्हाट्सएप के ऐसे मैसेजेस हमारे पास आ रहे हैं जहां पे लोगों ने इन सैलाब ज़दा लोगों की मदद करने का ऐलान किया है। उसमें एक डॉक्टर भी है, डॉक्टर जंगू, उन्होंने कहा है कि जिन लोगों को खाने रहने की ज़रूरत हो वो हमसे राब्ता कायम कर सकते हैं। फिर से एक बार मैं तमाम लोगों के से गुजारिश करता हूँ, ये सैलाब ज़दा इलाकों में ज़्यादा से ज़्यादा रकम देकर उनकी परेशानी को दूर करने की कोशिश करें। महाराष्ट्र में बेइंतहा बारिश की वजह से वहाँ के स्टूडेंट अपना जी का एग्ज़ाम दे ना सके, जो 25 और 27 तारीख को होने वाला था। लेकिन महाराष्ट्र की हुकूमत ने यह ऐलान किया है कि उन्हें घबराने की बात नहीं है, फिर से नई तारीखों का ऐलान किया जाएगा।
क्लासिक ऑल इन वन, वाह क्या बात है, ठंडी में भी गर्मी का एहसास। जी हाँ, यहाँ पर आपको मिलेंगे प्योर वुलन से बने सर से लेकर पांव तक सभी प्रकार के कपड़े। लड़के हो या लड़कियां, महिला हो या पुरुष, बच्चे हो या बुजुर्ग, सभी के लिए sweater, jackets, caps, socks, hand gloves, thermal T shirt, three fourth pants, Bermuda, nightwear, gowns, undergarments, mask और भी बहुत कुछ एक ही छत के नीचे। न्यूबॉर्न बेबी से लेकर प्लस साइज तक हर एक के साइज में उपलब्ध है। तो आज ही आइए classic all in one, shop number 1457, Maruti Galli, beside Maruti temple, Baswan Galli corner, Belgaum. Call करें nine six zero double six nine eight five three seven पर।
आप देख रहे हैं।
रिश्वत किस तरह की भी हो, रिश्वत रिश्वत होती है, चाहे मुर्गी की हो चाहे अंडे की हो। मुर्गी आजकल ज़्यादा महंगी हो गई है, इसमें घबराने की बात नहीं है क्योंकि हमारे फ्रिजेस पूरे भर चुके हैं और पंद्रह दिन तक हमें मुर्गी खरीदने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अंडे की जहां बात आती है, अंडे में एक फिर से एक मिनिस्टर करप्शन चार्जेस में फंस गए हैं, उनका नाम है शशिकला जोले। अंडे की करप्शन एक नया मामला है जहां पे आंगनवाड़ी को दिए जाने वाले मिड डे मील में अंडे का जिक्र होता है। इस अंडे का फंडा ये है कि श्रीमती शशिकला जोले इसमें एक करोड़ रुपए रिश्वत खाने का इल्ज़ाम उन पे लगाया गया है। मिलने वाले इतलात के मुताबिक एएपी के कार्यकर्ता ने सीएम से मिलकर अपनी शिकायत दर्ज की।
मैं अनीस सौदागर, आम आदमी पार्टी से बेलगाम डिस्ट्रिक्ट का मीडिया इंचार्ज। श्रीमती शशिकला जोले जी जो मिनिस्टर हैं विमेन और चिल्ड्रन डेवलपमेंट में, इनके ऊपर करप्शन चार्जेस लगे हैं। जो आंगनवाड़ी स्कूलों को अंडे सप्लाई होते हैं, इसके ऊपर उन पे करप्शन चार्जेस हैं। हम आम आदमी पार्टी की तरफ से आज येदियुरप्पा जी से सर्किट हाउस बेलगाम में मिलने के लिए गए थे। कला जोले जी पर जो चार्जेस लगे हैं उनका फौरन इस्तीफा ले और एक हाई कमेटी बिठाएं, उनके ऊपर इंक्वायरी कमेटी बिठाएं और इमीडिएट एक्शन लें।
आप देख रहे हैं।
आईटी यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने अब यहाँ तक तरक्की की है कि आपकी हर चीज़ को देख सकते हैं, जान सकते हैं और आपका तमाम डाटा, आपकी तमाम खुसूसी मालूमात दूसरों तक पहुँचा सकते हैं। Pegasus स्पाईवेयर जिसे इसराइल ने बनाया था, लेकिन सियासी हलकों में इसकी बड़ी मांग है।
आप देख रहे हैं।
बात करते हैं बॉलीवुड की। बॉलीवुड में आज सबसे पहले आपको बताएंगे मौसी जी यानी धर्म जी। धर्म जी कई अरसों से फिल्मों में नज़र नहीं आ रहे, लेकिन इस बार वो रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में नजर आएंगे। फिल्म के डायरेक्टर रहे करण जौहर और धर्मेंद्र के साथ होंगे शबाना आजमी, आलिया भट्ट और जया भादुरी।
Kapil Sharma का शर्मा का शो जो काफ़ी अरसे से स्क्रीन से गायब है, लेकिन जल्द ही आपके स्क्रीन पे फिर से आपको देखने को मिलेगा। KAPIL SHARMA SHOW ने अपना एक शो का टीजर जारी करते हुए ये कहा है कि हम बहुत जल्द आ रहे हैं और हमारे तमाम आर्टिस्ट वैक्सीनेटेड यानी कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन भी ले चुके हैं। लेकिन इस शो में एक चीज़ गायब हो गई है और वो है KAPIL SHARMA की बीवी, यानी स्क्रीन बीवी, जो हमेशा उसकी होटल की वो बेइंतहा तारीफ किया करते थे। न्यूज़ ट्रैक पे खबरों का सिलसिला जारी है। मैं बताते हुए बेइंतहा खुशी हो रही है कि आप न्यूज़ ट्रैक बड़ी दिलचस्पी से देख रहे हैं। खुदा हाफिज़।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। Welcome to our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe and share the videos.
आप देख रहे हैं।